Spirits Will Like ऐसा शो है जहां लोग कहते हैं कि वो प्यार डूरने आए हैं लेकिन सब के प्यार रोजाना बदलते रहते हैं एक एपिसोड में कोई किसी के साथ प्यार महबबत की बाते करता है तो अगले पल किसी और के साथ लेकिन इस हफ़ते क्या हुआ और अगले हफ़ते कौन बन रहा है आइडिल मैच हाई गाइज, इस में मॉनिका और आज मैं आपको बताऊंगी कि कौन बनने जा रहे हैं अगले हफ़ते आईडिल मैचेश लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आप भी मेरी तरह छोटे और बड़े परदे की गॉसिप में इंटरस्टेड हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस अफते की शुरुआत तक काफी ऐसे लड़के थे जो लड़कियों से अभी तक मिले ही नहीं थे लेकिन एक टास जीत कर तीन नए लड़कों को मौका मिला सबी लड़कियों से मिलने का और इस मिलन में तीनों लड़कों को अपने अपने कनेक्शन भी मिल गए सबसे पहले बात करती हूं हनी कमबोज की हनी को पहली बार मौका मिलाता सभी लड़कियों से मिलने का और उनकी फ़नी और क्यूट परसनालिटी को देखकर सब लड़किया उनकी दोस्तों बन जाती हैं पर कनेक्शन बनाना थोड़ा मुश्किल था पर हनी ने आते ही अकाश लीना को के लिए हां कर दी इसके बाद आते हैं रिशब जैस्वाल जिनके ऊपर सभी लड़कों ने दल बदलू का टैग लगाया हुआ है क्यूंकि उन सब के हिसाब से रिशब कभी किसी के नहीं हो सकते और ना ही अपने जबान पर खड़े हो सकते हैं रिशब को आते ही अप्रोच किया साक्षी त्रिवेदी ने और रिशब को भी साक्षी ठीक लगी पर जब उनको पता चला कि वो दोनों उत्तर प्रदेश के एक ही शहर से बिलॉंग करते हैं तो रिशब की तरफ से उनका कनेक्शन पक्का हो गया अगला लड़का जो लड़कियों से मिलने गया वो थी अगाज अक्तर अगाज लड़कियों से मिले तो पहली बार थे और उनका कनेक्शन सोम्या ने पहले ही सेट कर दिया था अराधना वर्मा के साथ आगाज तो बस उनसे मिलने का इंतिजार कर रहे थे और जैसे ही दोनों मिले दोनों एक दूसरे को पसंद आ गये और दोनों औरमें, अरने गेम में हमेशा आगे तक साह रहने का वादा कर लिया इन तीनों के अलावा जो लड़का लड़कियों से मिलने गया था वह था सोहिल फान जिनका कनेक्शन ऑलरीडी सोम्या के साथ बन चुका है आने वाले हफते में इन चारो कपल के भी टास्क होने वाला है जिन में से हनी अकाश लीना और आगास अराधना ने टास्क जीत कर आइडल मैच की रेस में अपनी जगा बना ली है और अब इन दोनों में से कोई भी बन सकता है आइडल मैच आपका अब तक का favorite couple कौन सा है और किसका connection आपको लग रहा है fake मुझे comment करके जरूर बताए और ऐसी ही छोटे और बड़े परदे की gossip के लिए don't forget to subscribe to my channel till then, bye guys